हेलो गाइस, मैं श्वेता, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel पे। और गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बिल्कुल ही नई recipe. और गाइस, Dosa सबको पसंद होता है और Pizza भी सभी को बहुत पसंद होता है, तो मैंने सोचा क्यों ना Dosa और Pizza दोनों को मिला करके एक नई recipe try की जाए। तो मैंने इसको नाम दिया है Dosa Pizza Recipe। और इसे जब मैंने बनाया तो मुझे भी ये काफ़ी अच्छा लगा और घर में सबने इसको बहुत इंजॉय किया और सबको ये बहुत पसंद आया। तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ये बनाने में भी बहुत आसान है और इसके लिए आपको ओवन की भी कोई ज़रूरत नहीं होगी। आप तवे पे इसको आसानी से बना सकते हैं और बहुत ही delecious लगता है ये। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और recipe share करूँ इसके पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी recipe.
Dosa Pizza banane ke liye sabse pehle hamein banana होगा डोसे का बैटर। तो डोसे का बैटर तैयार करने के लिए थ्री टू वन के रेशियो में चावल और दाल ले लें। तो मैं ले रही हूँ डेढ़ कटोरी चावल और उसी कटोरी से आधी कटोरी उड़द की दाल। तो मैं छिलके वाली दाल यूज कर रही हूँ, आप चाहे तो धुली दाल भी यूज कर सकते हैं। फिर इसके बाद इसको अच्छी तरह से हमें दो से तीन बार पानी से धो करके, पानी में भिगो करके, ढक करके छह घंटे के लिए रख देना है ताकि ये अच्छे से फूल जाए। और फूलने के बाद ये अच्छी तरह से पीसने पर बारीक हो जाएगा। अगर आप छिलके वाली दाल ले रहे हैं तो इसको प्रॉपरली हमें वॉश करना होगा और बिना छिलके वाली दाल है तो छह घंटे के बाद इसको अच्छे से एक बार पानी से धो लें और फिर उसके बाद इसको पीस सकते हैं। और जो छिलके वाली दाल होती है उसके छिलके अच्छी तरह से फूल जाते हैं छह घंटे के बाद। तो आप इसको जब धोएं तो तीन से चार बार अच्छी तरह से धोएं ताकि इसके छिलके अच्छी तरह से निकल जाएं। और फिर इसके बाद इसका कलर अच्छा आएगा, नहीं तो अगर छिलके रह जाते हैं ना तो इसका कलर थोड़ा सा डल डल सा हो जाता है। इसलिए अच्छी तरह से वॉश करने के बाद ही इसको आप पीसें। तो चावल दाल का जो मिक्सचर है उसको मिक्सचर जार में डाल दें और थोड़ा सा पानी ऐड करें, उसको पीस करके स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लें। और आपको कंसिस्टेंसी का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना रखें बैटर को, और इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और अच्छी तरह से पीसने के बाद जब ये एकदम स्मूथ हो जाता है इसको ढक करके आपने रख देना है कम से कम 12 घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए। तो गर्मी का दिन है तो 12 घंटे में अच्छी तरह से ये फर्मेंट हो जाएगा, यानी खमीर अच्छी तरह से आ जाएंगे। और अगर ठंडी का दिन है तो 16 घंटे या उससे ज्यादा के लिए आप इसको रख दें। और देख लें जब इसमें अच्छी तरह से बबल आ जाते हैं और थोड़ी सी क्वांटिटी इसकी बढ़ जाती है और थोड़ी सी स्मेल आने लगती है हल्की खट्टी खट्टी सी, तो समझ लें कि ये अच्छी तरह से फर्मेंट हो गया है, यानी अच्छी तरह से इसमें खमीर आ गया है। अब डोसे का बैटर हमारा तैयार है, यानी अब हम Dosa Pizza तैयार कर सकते हैं।
तो गाइस, टॉपिंग्स के लिए आप सब्जियां ले लें, जैसे mushroom, paneer, sweet corns, capsicum, प्याज, टमाटर, जो भी आपने डालना हो टॉपिंग्स के लिए उन्हें आप पहले से ही पका लें। मेरे पास प्याज और टमाटर था तो मैंने उसको थोड़ा सा पका लिया है पहले से।
तो थोड़े से ऑयल में मैंने प्याज डाल दिया है। जब गोल्डन ब्राउन हो गई तो मैंने टमाटर डाला है, थोड़ा सा नमक डाला है और इसको तैयार कर लिया टॉपिंग्स के लिए। तो आपके पास जो भी सब्ज़ियाँ हैं उनको टॉपिंग्स के लिए तैयार कर लें, क्योंकि हम ओवन का यूज़ नहीं कर रहे हैं और Dosa Pizza हम तवे पर बना रहे हैं तो हमें पहले से ही सब्ज़ियाँ पका लेनी है। हमें चाहिए पिज़्ज़ा सॉस, मेयोनीज और चीज़। तो चीज़ मैंने क्यूब्स में लिया, उसको ग्रेट कर लिया अच्छे से। आप चाहे तो मोज़रेला चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें मीडियम फ्लेम पे तवा चढ़ा देना है और तवा जब हल्का गर्म हो जाता है तो आप इस पर ऑयलिंग कर दें हल्की सी और फिर इसके बाद फ्लेम को एकदम लो कर दें और डोसे का बैटर लें। एक कलची बैटर आपने इस पर डालना है और इसको बिल्कुल भी फैलाना नहीं है, ये अपने आप ही शेप ले लेगा क्योंकि जो Pizza का बेस होता है वो मोटा ही रहता है, यानी थिक होता है, तो आपने इसको बिल्कुल भी नहीं फैलाना है और इसको ऐसे ही छोड़ देना है। और फिर इसके बाद साइड से एक चम्मच ऑयल डाल दें, फिर ऊपर से जब लेयर ड्राई हो जाती है तो एक चम्मच ऑयल ऊपर से अप्लाई कर दें, फिर इसको पलट दें और फ्लेम को एकदम लो ही रहने दें ताकि अच्छे से अंदर तक पक जाए। और फिर से एक चम्मच ऑयल आपने डाल देना है ताकि नीचे वाला बेस भी अच्छे से ही पक जाए। और थोड़ी देर बाद इसको आप पलट दें तो देखिए आप हल्का सा इसमें गोल्डन ब्राउन सा हो रहा है ये, यानी कि अच्छी तरह अंदर से पक गया है। फिर जो पिज़्ज़ा सॉस है उसको इस पर अप्लाई कर दें और फ्लेम को हर समय एकदम लो ही रखना है, आपने बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है। और जो आपने टॉपिंग्स के लिए सब्जियां बना करके रखी थी उन सब्जियों को इसके ऊपर स्प्रेड कर दें अच्छी तरह से। और फिर जो मेयोनीज है, मेयोनीज को भी इसके ऊपर अप्लाई कर दें। तो जितनी भी आपने मेयोनीज पसंद है तो थोड़ी सी मेयोनीज इसके ऊपर से डाल दें और हल्की सी इसको फैला दें। और फिर उसके बाद अब हमें चीज़ डालना है तो आप इसके ऊपर अब चीज़ डाल दें। और चीज़ डालने के बाद हमें इसे कवर कर देना है किसी ढक्कन से, तो आप इसको अच्छे से कवर कर दें। तो जितनी भी आपने चीज़ डालनी है अच्छे से डाल लें और फिर ढक करके इसको लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए पकने दें ताकि ये अच्छी तरह से इसका जो चीज़ है ना वो मेल्ट हो जाए। और अब दो से तीन मिनट के बाद जब आप ढक्कन हटाएंगे तो देखेंगे कि चीज़ पूरी अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है हमारी और हमारा Dosa Pizza तैयार हो गया। तो इसे पैन से उतार लें और फिर इसके बाद इस पे स्प्रिंकल कर दें थोड़ा सा ऑरिगेनो पिज़्ज़ा सीजनिंग और थोड़े से चिली फ्लेक्स इस पे आप स्प्रिंकल कर दें। और अब हमारा Dosa Pizza सर्व करने के लिए रेडी है, तो आप इसे सर्व करें और ये बहुत ही delecious है और सभी को बहुत पसंद आएगा और बनाने में भी ये बहुत ही आसान है। I hope कि आपको ये recipe पसंद आई होगी। अगर आपको ये recipe पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और एक बार इसे try ज़रूर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching my video.